हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का CTH EDUCATION में। आज हम लोग भूकंप और ज्वालामुखी से संबंधित टॉप ट्वेंटी प्रश्न करेंगे जो सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो ये शुरू करते हैं। Question number first. Question number first है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना की विश्वसनीय जानकारी प्राप्त करने का सबसे प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो इसकी जानकारी सबसे विश्वसनीय जो हमें मिलती है वो भूकंप विज्ञान से मिलती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूगर्भ में जिस स्थान पर भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है उस स्थान को क्या कहा जाता है? तो ये देखिए, ये पृथ्वी का सतह हो गया और इसका जो ये हो गया इसका भूगर्भ का पार्ट। अब जिस पॉइंट पे, जिस स्थान पे सबसे पहले भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे भूकंप मूल कहा जाता है, भूकंप केंद्र कहा जाता है, फोकस कहा जाता है या हाइपोसेंटर के नाम से जाना जाता है। और सबसे पहले ये इस अपने लंबवत पृष्ठ पे ऊपर पे जहाँ पे महसूस की जाती है इसे अधिकेंद्र कहा जाता है। तो ये हो गया आपका ऊपर वाला भाग अधिकेंद्र। और इसके जो यहाँ पे जहाँ से उत्पत्ति हुई है इसे कहता है भूकंप, भूकंप मूल, भूकंप मूल कहा जाता है। तो ऑप्शन में देखेंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकेंद्र एपी सेंटर भूकंप का एक बिंदु है जो संबंधित है। देखिए अभी हम लोग देखें, ये हो गया आपका पृथ्वी, और पृथ्वी में जहाँ पे उसके आंतरिक भाग में जहाँ पे उत्पत्ति होती है भूकंप की उसे कहता है उसका उद्गम केंद्र, फोकस, हाइपोसेंटर या भूकंप मूल। और जहाँ पे ये सबसे पहले अपने जस्ट ऊपर 90 डिग्री पे सरफेस पे जहाँ सबसे पहले महसूस की जाती है उसे कहता है अधिकेंद्र। तो ये हो गया आपका अधिकेंद्र जहाँ सबसे पहले महसूस की जा रही है, लेकिन ये जो पॉइंट होता है सरफेस पे ये भूकंप के मूल के लंबवत होता है, जस्ट ऊपर होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी के अंदर भूकंप के उद्गम केंद्र ये नहीं होगा। बी भूकंप उद्गम केंद्र के ऊपर भूपृष्ठीय बिंदु से, हाँ तो भूकंप इसका राइट आंसर हो जाएगा बी भूकंप उद्गम केंद्र के ऊपर भूपृष्ठीय बिंदु से इसका संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप के दौरान किन तरंगों का उद्भव होता है? तो भूकंप के दौरान तीन तरह की तरंगें उत्पन्न होती हैं, पी तरंगे, एस तरंगे और एल तरंगे। पी तरंगे को प्राथमिक तरंग, एस तरंगे को द्वितीयक या सेकेंडरी तरंग और एल तरंगे को धरातलीय तरंग के नाम से जाना जाता है। इसमें सबसे ज़्यादा विनाशकारी आपका एल तरंगे होती है। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा P S L, P S L, right answer D. Next question है, भूकंप में धरातलीय तरंगें होती हैं। धरातलीय तरंगें एल तरंगें होती हैं जो सबसे ज़्यादा विनाशकारी होती हैं, धरातल पर सबसे ज़्यादा विनाश उत्पन्न करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भूकंपीय तरंगें सर्वाधिक क्षति पहुंचाती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, प्राथमिक नहीं होता है, द्वितीयक नहीं होता है और दीर्घपृष्ठीय भी नहीं होता है। तो सबसे ज़्यादा जो विनाश उत्पन्न करती है, विनाश लाती है धरातल पे, वो होता है क्षितिजीय तरंग, यानी कि इसे ही एल तरंगे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरल पदार्थों से होकर न गुजर सकने वाली भूकंपीय लहर कौन सी है? देखिए एस तरंगे जो है ना, द्वितीयक तरंग, ये तरल पदार्थों से नहीं गुजर पाती है, ये सिर्फ ठोस से गुजर पाती है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार परीक्षाओं में पूछ देता है कि कौन सी तरंगे तरल पदार्थों से नहीं गुजर पाती है, तो एस तरंगे ध्यान रखेंगे, सेकेंडरी द्वितीयक तरंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिंग ऑफ फायर संबंध है, रिंग ऑफ फायर का संबंध किससे है? तो देखिए रिंग ऑफ फायर ये हो गया आपका प्रशांत महासागर का क्षेत्र, प्रशांत महासागर का क्षेत्र, जिसके ऊपर में इस साइड में है आपका एशिया है, नीचे में इधर ऑस्ट्रेलिया है, इधर नॉर्थ अमेरिका है और इधर साउथ अमेरिका है। तो ये जो इसका क्षेत्र बनता है ये एक रिंग की तरह बनता है, जिसे अगली अग्नि वलय भी कहा जाता है। और इसमें सबसे ज़्यादा यानी कि विश्व में सबसे ज़्यादा भूकंप और ज्वालामुखी यहीं पे उत्पन्न होती है। तो इसका जो संबंध हो गया भूकंप से भी है और ज्वालामुखी से है, तो ये तो हो ही जाएगा। प्रशांत महासागर का क्षेत्र है तो इससे भी इसका संबंध है। जंगल की आग से इसका संबंध नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए एंड बी। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्मोमीटर मापता है। सिस्मोमीटर को ही सिस्मोग्राफ कहता है और सिस्मोमीटर भूकंप को मापता है। हृदय गति को मापने का जो यंत्र होता है उसे कहते हैं कार्डियोग्राम। पेड़ों की ऊंचाई मापने का जो होता है ना उसको कहते हैं क्रेस्कोग्राफ। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ऑप्शन ए है रिएक्टर स्केल भूकंप की तीव्रता मापने का एक यंत्र है, ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिएक्टर स्केल एक लॉगरिथमिक स्केल है, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट ऑप्शन है, यह स्केल भूकंप की ऊर्जा को मापता है, ये भी सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। यहाँ पे पूछा जा रहा है कौन सही नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 है, विश्व के सर्वाधिक लगभग तिरसठ परसेंट भूकंप निम्न में से किस पेटी में आते हैं? तो अभी हम लोग देखें जो प्रशांत महासागर का क्षेत्र है जिसे रिंग ऑफ फायर या अग्नि वलय कहा जाता है, इसमें सबसे ज़्यादा भूकंप महसूस किए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा परिप्रशांत महासागरीय पेटी, right answer A. Question number twelve, Richter scale का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? तो रिएक्टर स्केल का प्रयोग भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए किया जाता है, जबकि वायु की आर्द्रता मापने के लिए जो यूज किया जाता है यंत्र उसे कहता है हाइग्रोमीटर, और वायु का वेग मापने के लिए एनीमोमीटर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सीस्मोग्राफ किसे मापने के लिए काम में लाया जाता है? तो सीस्मोग्राफ जिसे सीस्मोमीटर भी कहता है, ये भूकंपीय तरंगों को मेजर करने के लिए काम में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा बल्ब कहा जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार परीक्षा में पूछ दिए जाते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ज्वालामुखी को प्रकृति का सुरक्षा बल्ब कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वालामुखी में जलवाष्प के अलावा मुख्य गैसें निकलती हैं। कि ये ज्वालामुखी जो होता है, यहाँ से जो ये छिद्र पृथ्वी पर ऐसा छिद्र जहाँ से ज्वालामुखी की घटना होती है, जिसमें भारी मात्रा में जो है ना जलवाष्प और मैग्मा बाहर आते हैं, तो इसमें जलवाष्प सबसे ज़्यादा निकलता है। लेकिन इसके अलावा पूछा जा रहा है कौन कौन सी गैसें निकलती हैं, तो देखिए इसमें ऑक्सीजन नहीं निकलता है, ऑक्सीजन दो ऑप्शन कट गया। यहाँ पे आपको कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, हाइड्रोजन निकलता है, नाइट्रोजन भी निकलता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, वह कौन सा महाद्वीप है जहाँ एक भी ज्वालामुखी नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा महाद्वीप है जहाँ पर एक भी ज्वालामुखी नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? तो कोटोपैक्सी इक्वेडोर में स्थित है, जो सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है विश्व का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, क्रेटर ज्वालामुखी क्षेत्र मुख्यतः किस आकृति के होते हैं? तो देखिए ये जो होता है ना पृथ्वी पर एक छिद्र जहाँ से मैग्मा जो है ना इसके अंदर में जो मैग्मा जो होता है ना तरल पदार्थ है पृथ्वी के आंतरिक भाग में, ये जो है ना जब ज्वालामुखी घटनाएं होती हैं तो ये बाहर आते हैं और साथ में जलवाष्प और अन्य गैसें निकलती हैं। तो ये जिस छिद्र से बाहर आते हैं इसी को कहा जाता है क्या, क्रेटर। तो इसी का आकार पूछा जा रहा है, इसका आकार किस प्रकार का होता है? तो इसका आकार जो है ना कीपा आकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ज्वालामुखी उद्भेदन के समय नहीं निकलती है? तो ऑक्सीजन गैस ज्वालामुखी उद्भेदन के समय नहीं निकलती है, बाकी सभी गैसें निकलती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, क्योंकि पूछा जा रहा नहीं निकलती है तो ऑक्सीजन नहीं निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ज्वालामुखी के उद्गार के समय निकलने वाली गैस जलवाष्प की मात्रा कितनी होती है? तो हमें पता है कि सबसे ज़्यादा ज्वालामुखी के समय जलवाष्प ही निकलती है, यहाँ पे उसकी मात्रा पूछा जा रहा है तो 80 से 90 परसेंट उसमें से जलवाष्प ही निकलता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा D. Next question number twenty one है, संसार का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन है? तो संसार का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी किलायु है जो हवाई द्वीप पे अवस्थित है। लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भूमध्य सागर का light house light house of the Mediterranean sea कहते हैं? इसे भूमध्य सागर का लाइट हाउस या प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। और ये है स्ट्रोम्बोली, सिसली का स्ट्रोम्बोली जो इटली में स्थित है। तो ये आपका 22 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हुआ जो ज्वालामुखी और भूकंप से संबंधित है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि पसंद आ रहा है तो आप इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के लिए।